नमस्कार, मैं आपका दोस्त engineer Prabhat Kumar Singh Nirala construction channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग frame structure के बारे में जानेंगे और इसके साथ साथ ये भी जानेंगे कि इस frame structure को बनाने में कितना रुपया खर्चा आया है। तो दोस्तों, आपको पता ही है कि आजकल जो घर बनाने का मटेरियल है वो काफ़ी महंगा हो चुका है और लेबर चार्ज है वो भी काफ़ी महंगा हो चुका है, जिसके कारण घर बनाने में कठिनाई आ रहा है। तो लोग आजकल स्टेप वाइज बना रहे हैं, मतलब पहले अपने घर के लिए स्ट्रक्चर बना ले रहे हैं, उसके बाद उसमें ब्रिक वर्क करके धीरे धीरे फिनिश कर रहे हैं। बात किया जाए इस frame structure का तो 40 फीट बाई 25 फीट, ये देखिए ये वाला 25 फीट का आपका साइड है, तो 40 फीट बाई 25 फीट मतलब 1000 Squarefeet में बनाया गया इस स्ट्रक्चर को देखिए आप, इसका हाइट साढ़े दस फीट का रखा गया है और काफ़ी अच्छा होता है ये घर के लिए हाइट। तो सारी चीज़ें मैं आपको डिटेलिंग दूंगा, साथ में ये भी बताऊंगा कि इसे बनाने में कितना रुपया खर्चा आया है। आप देख सकते हैं कि इस स्ट्रक्चर में अब तक जो छत ढलाई का काम है वहाँ तक कंप्लीट हो चुका है। और अगर आप इस साइज़ का मतलब 1000 Squarefeet में बनाते हैं तो आपको तीन बेडरूम के अलावा हॉल, किचन और बाथरूम आसानी के साथ बन जाएगा। तो देख लीजिए कुछ इस टाइप से काम है। छत की जो ढलाई है उसे साढ़े चार इंच का किया गया है। चलिए मैं आपको थोड़ा नज़दीक ले जाकर दिखाता हूँ, जिससे आपको सारी बातें अच्छे से समझ में आएंगी। तो देखिए दोस्तों, ये जो हमारा प्लिंथ बीम है, जिसे हम लोग आम भाषा में कुर्सी बोलते हैं, उसके बारे में पहले जानेंगे। और ये ज़मीन से साढ़े तीन फीट की ऊंचाई में इसे रखा गया है और यही दोस्तों काफ़ी अच्छा हाइट माना जाता है। साढ़े तीन से चार फीट आप हाइट ज़रूर दे ज़मीन का, कुर्सी लेवल का, टॉप लेवल का। तो देखिए यहाँ पे ये जो हमारा बीम है, इसका साइज रखा गया है दस इंची बाई दस इंची का। ये देखिए जो ऊपर वाला पोर्शन है वो दस इंची का है और जो साइड वाला है वो पार्ट ये भी है दस इंची का। तो दस इंची बाई दस इंची का ये बीम है, आप देख सकते हैं। इसे चारों तरफ ले जाया जाता है और जहाँ पे आपका लेआउट के अनुसार ब्रिक वर्क होता है वहाँ पे भी लोग देते हैं इसे। तो देखिए ये column है, column का साइज पहले जान लीजिए। column का साइज है बारह इंची। ये देखिए ये वाला जो पार्ट है वो जो ज़्यादा चौड़ा है वो बारह इंची का है और जो इसके साइड वाला, ये देखिए इस पार्ट को बात किया जाए तो ये दस इंची का है, दस इंची बाई बारह इंची का column है, आप देख लीजिए। और यहाँ जॉइंट से आप समझ सकते हैं कि क्या इसमें रेनफोर्समेंट मतलब सरिया का उपयोग किया गया है, जिससे आप अंदाज़ा लगा पाएंगे कि आप घर बनाते हैं तो कितना रुपये तक खर्चा आएगा। तो देखिए यहाँ पे चार सरिया का इस्तेमाल किया गया है, दो यहाँ पे टॉप बार है और दो बॉटम में इस्तेमाल किया गया है। बारह एम एम का चार सरिया का इस्तेमाल आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये तो था बीम का बात। आप देख लीजिए जो साइड से बीम आया हुआ है वो दोनों में सेम रेनफोर्समेंट का यूज़ किया गया है। तो मैं आपको कॉर्नर से भी दिखा देता हूँ जिससे आपको ज़्यादा चीज़ें समझ में आएंगी। और अब हम लोग जानेंगे column के बारे में कि इसमें column का क्या साइज़ रखा गया है और <clears throat> क्या इसमें रेनफोर्समेंट यूज़ किया गया है। तो column में आप देखे थे बारह बाई दस इंच का था, इसका हाइट साढ़े दस फीट में आपको बता चुका हूँ। और इसमें टोटल column जो लगा हुआ है ये चार चार आठ और फिर चार उस कॉर्नर पर, मतलब टोटल बारह column में इसे बनाया जा रहा है। एक हज़ार Squarefeet का घर में बारह column लगाया गया है। और अब बात कर लेते हैं कि इसमें क्या रेनफोर्समेंट का यूज़ किया गया है column में। तो मैं हल्का जूम करके दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे छः रेनफोर्समेंट का यूज़ किया गया है और column में और फ्लोर बीम में आप देख पा रहे हैं चार सरिया इस्तेमाल किया गया। मैं हल्का साइड से दिखाता हूँ क्योंकि वहाँ से आपको चार सरिया ही नज़र आ रहे थे। देखिए यहाँ पे आप आसानी के साथ देख सकते हैं कि छः यहाँ पे रेनफोर्समेंट यूज़ किया गया है। <clears throat> तो और जो इसमें रिंग का इस्तेमाल किया गया है उसे आप देख सकते हैं, आठ एम एम का जो सरिया है उसका इस्तेमाल किया गया है। छत ढलाई का काम आप देख सकते हैं कि कंप्लीट हो चुका है। तो इस Frame structure बनाने का फ़ायदा भी कुछ है दोस्तों, उसके बारे में जान लीजिए। देखिए अगर आपके पास पूरा पैसा नहीं है तो एक बार आप Frame structure करवा के छोड़ दीजिए और कुछ महीने बाद जब आपके पैसा आता है तो ब्रिक वर्क करवा लीजिए और उसके साथ साथ प्लास्टर करके छोड़ दीजिए। फिर कुछ दिन के बाद आसानी के साथ आप घर को कंप्लीट करवा सकते हैं। तो दोस्तों देख लीजिए आजकल इसी टिप्स का जो प्रयोग है वो ज़्यादातर लोग कर रहे हैं। अब बात करेंगे कि इतना बनाने में कितना रुपया खर्चा आया है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप अपने घर में इतना काम करवाते हैं, सिर्फ Frame structure पे आप छत की ढलाई कराते हैं तो पाँच लाख दस हज़ार रुपये से लेकर पाँच लाख बीस हज़ार रुपये तक खर्चा आ सकता है। उम्मीद है आप इस वीडियो से बहुत सारा कुछ सीखे होंगे। और साथ में ये भी बता दूं कि अगर आप इस टाइप का column और बीम का इस्तेमाल करते हैं तो दो तला तक आसानी के साथ घर बना पाएंगे आप। दस इंची बाय दस इंची का प्लिंथ बीम और आपने देखा था कि जो column था वो बारह इंची बाई दस इंची का था। आसानी के साथ इस column के सहारे आप दो तल्ला घर बना सकते हैं। तो उम्मीद है आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। अगर और भी आपको जानकारी चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूंगा और हेल्प करने का भरपूर कोशिश करूंगा।